हाई फ्रेंड वेलकम टू दिख्चा के एंड सी आज मैं सक्स के फाइनल पार्ट बना रही हूँ यानि की लास्ट पार्ट मैंने थ्री पार्ट में एक सक्स कम्पलेट किया है ताकि आपको अच्छे से समझ आए और आप अच्छे से बुन सके आज मैं लास्ट पार्ट में य अलग अलग बनाते हैं वह बताऊंगी ये जो हिल्स पार्ट दिख रहे है ये मैंने आगे की वीडियो में बनाया है मेरे चनल में जाके आप देख लीजिए आज मैं श्रिफ और श्रिफ ये टॉइच पार्ट बनाऊंगी दोनों पेर में टॉइच पार्ट जो है सेम भी डिफ्रेंसेज नहीं है जैसे जिसमें बनाऊंगी जैसे उसी तरिके से मैं ने दूसरे प्यर के लिए बना लिया अब हम फार्ष टू स्थेजन दिवहट करेंगे फिलाल हम फास्ट के seven stitch और last के seven stitch बुनेंगे नहीं ऐसे ही छोड़ देंगे और बाकी के stitch से हम ये पंजा बनाएंगे और पंजा बनाते हुए हम decrease करेंगे ये जो दिख रहा है ऐसे करके हम decrease करते हुए जाएंगे फिलाल आपको समझ नहीं आएगा मैं आपको बना के बताऊंगे तो आप समझ पाऊगे अब हम seven stitch slip करेंगे बुनना नहीं है ऐसे ही उतारेंगे one, two, three, four, five, six, seven seven stitch slip कर लिया अब हम यहां से दुसरे उल से बनेंगे अब ध्यान से देखिएगा दुसरे उल से हम जैसे आगे बुनते आ रहे थे सीधा उसी तरीके से हम यहां पर 30 stitches है center में last seven छोड़के यहां तक उतना हम नर्मली सिधा बुनेंगे two हो गिया 29, last one 30, 30 stitches मैंने center में सिधा बुन लिया first में seven stitches slip किया आगे में दिखाया मैंने आपको और last में seven stitches है two, four, six, one, seven first के seven और last के seven हमने छोड़ दिया और यहीं से हम बिना बुने यह seven stitches बुनना नहीं है यहीं से हम turn करेंगे जो हमने fourteen stitches छोड़ा है उससे हम बाद में यह thumb बनाएंगे फिलाल हम यह पंजा बना रहे है अब यहाँ पर हमारा total thirty stitches है इन thirty stitches को दो पार्ट में divide करेंगे first में हम thirteen stitches बुनेंगे और last में fourteen stitches बुनेंगे बाकी के three stitches जो center में आएगा उससे हम एक साथ बुनके decrease करेंगे फिलाल में thirteen stitches उल्टा बुन लेती हूँ three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen thirteen stitches उल्टा बुनने के बाद अब हम यहाँ पर तीन स्टीज साथ में बुनने वाले है अब यह तीन स्टीज साथ में बुनना है thirteen stitches बुनने के बाद यह तीन साथ में बुनेंगे fourteen, fifteen और sixteen साथ में बुनेंगे ऐसे करके डिजाइन बनाना है अब आप ध्यान से दिखिएगा नहीं तो डिजाइन खराब आएगा फास्ट इसे उतारेंगे स्लिप करेंगे और बीच वाले इसे भी उतारेंगे और नीडल आगे है यह उल्टी साइड है तो आगे से यह 14 स्टीज को हम इसे नीडल में लेंगे और 15 स्टीज को हम निचे से इसके उपर फास्ट में लगाएंगे बीच वाले स्टीज, तिन स्टीज के बीच वाले और यह तीन साथ में उल्टी साइड से ही इस तरह से बुनेंगे यह देख लिया आप रिवाइस करके अच्छे से देखिएगा अब 14 स्टीज है इस साइड इससे हम उल्टा बुनेंगे 14 स्टीज है बुन लिया अब यहीं से टरन करेंगे अब इस बार हम 13 स्टीज बुनेंगे 1 सिधा बुनना है सिधी साइड से सिधा बुनना है और उल्टी साइड से उल्टा बुनना है सिधी साइड से भी डिक्रीज करना है और उल्टी साइड से भी डिक्रीज करना है जहांपर हमने ulti side से decrease किया था city side से भी अब वहीं पर हम 3 steps साथ में बुन के decrease करेंगे 13 stitches बुन लिया ulti side से 1 steps decrease हो गया था तो 14 था इस बार हमने 13 बुना अब इन 3 साथ में बुनेंगे फास्ट स्टीज स्लिप करना है उतारना है थोड़ा देर के लिए और बीच वाले ऐसे नीडल में लेना है फिर आगे से नहीं आगे में हमें आगे से लिया था उल्टी साइट से अब सिधी साइट से पिछे से ऐसे करके नीडल में लेंगे और बीच वाले इसके उपर से आग सिधी साइट से साथ में बुनेंगे इन तीन साथ में बुनेंगे इस तरह से सिधा बुनना है तीन स्टीज साथ में बुन लिया अब इस साइट 12 स्टीजेस है और इस साइट 13 स्टीजेस है एक स्टीज का कोई फ़रक नहीं आएगा अब मैं यह 13 stitches complete करऊंगी सिधा बुनके लास्ट वान 13 अब यहीं से पलट लेना है अब उल्टी साइट से मैं 12 stitches बुनोंगे 13 stitches था तो 12 stitches बुनोंगे अब मैं 12 stitches बुनके कैसे decrease करना है अच्छे से और एक बार दिखाऊंगे 12 stitches बुनने के बाद यहाँ पर यह सेंटर वाले stitches है इसके जस्ट पहले का छोड़ देंगे एसे सिधी साइट से देखेंगे तो आपको सेंटर वाले stitches समझा जाएगा चैन जैसा दिखाई देता है अब इन तीन साथ में बुनने आले हैं इन तीन स्टीज पहले हम फास्ट स्टीज उतारेंगे फिर सेंटर वाले भी उतारेंगे और फास्ट स्टीज को सेंटर में लगाएंगे बीच में लगाएंगे ऐसे करके यह उल्टी साइड है तो नीडल आगे से लगाना है और यह बीच वाले स्टीज पिछे से ऐसे करके लगाएंगे पिछे से लगाना है और तीन स्टीज साथ में बुनेंगे ऐसे करके दोनों साइड से एक बाढ़ में दो स्टीज डिक्रीज होते हुए जाएगा बाकी के स्टीज उल्टा बुनना है अब पलट लिजिए सिधा बुनते हुए अब हम सेंटर के स्टीज जास्ट पहले का एक छोड़ के बाकी के स्टीज सिधा बुनेंगे अब यह तिन साथ में बुनने आले है यह सिधी साइट फास्ट स्टीज उतारेंगे बीच वाले भी उतारेंगे और सिधी साइट से निचे से इसे लेना है इस तरह से और बीच वाले इसके उपर से ऐसे करके लगाएंगे और तिन स्टीज यह देखिए कितना बढ़िया सा चैन बनते हुए आया है तिन स्टीज साथ में बनेंगे अब मैं यही से मेथाट से आगे की बनाई कांटिन्यू करके डिक्रीज करते हुए जाऊंगे यह देखिए मैंने इतना बुन लिया अब यह सेंटर के छोड़के इस साइट फाइब स्टीज है और इस साइट सिक्स स्टीज है अब हम फिर से सिधी साइट से एक बार और उल्टी साइट से एक बार डिक्रीज करेंगे यानि कि फोर स्टीज हम डिक्रीज करेंगे टू, थ्री, फोर फोर स्टीज बन लिया अब सिधी साइट से डिक्रीज करना है निडल पिछे रखेंगे और आगे अलाइस्टीज उतारेंगे बीचले भी उतारेंगे और पिछे से ही आगे अलाइस्टीज फास्ट लेंगे और बीचले स्टीज इसके उपर से यहां पर लगाएंगे अब तीन स्टीज साथ में बुनेंगे बुन लिया अब बाकी के फाइब स्टीज बुन लेना है बलट लिजिए उल्टी साइट से फॉर स्टीज बनेंगे वान टू ट्री फॉर अब यहां पर डिक्रीज करना है फास्ट स्टीज उतरेंगे अब सेकेंड भी उतरेंगे और उल्टी साइट है तो आगे से फास्ट वाले स्टीज निकालेंगे और बीच वाले इसके निच्छे से उल्टी साइट से निच्छे से लगाना है तीन स्टीज साथ में बुनेंगे बुन दिया, आप बाकी के थ्री स्टीज बुनेंगे पलत लिजिये आप सुदी साइट से हम इन स्टीजेश को बाइंड अप करेंगे आप मेरे पास टॉटल 8 इस्टीज है इस साइट 4 स्टीज है इस साइट 3 और सेंटर के एक four total eight stitch है इन stitches को bind up करेंगे first dois stitch शाथ में बुनेंगे फिर से यह वापस नीडल में लगाएंगे वापस नीडल में लगाएंगे इस से करके इन stitches को bind up करेंगे अब लास्ट वान है इससे भी बैंड ओफ करेंगे दो स्टीज साथ में बुनके अब यहाँ पर एक नॉट लगा कर बचा हुआ ओल कॉट कर लेंगे बाद में इसे इस तरह से सिएंगे पंजा जो है कंप्लेट हुआ यह देखिए कितना बढ़िया बनके आया अब हम इसे इसे करके जो हमने सेवेन सेवेन स्टीजे सचोड़ा था साइट साइट में उसे इस तरह से फॉल्ट करेंगे अब हमें एक्स्ट्रा नीडल की जरूरत पड़ेगी अब दुसरे उल से दुसरे नीडल से बुनेंगे आप यहां से दुसरे नीडल से बुनेंगे पिछे अली नीडल से बुनेंगे ऐसे करके पिछे नीडल लगाएंगे और यहां से यान लगाकर बुनेंगे पिछे अली नीडल से एक स्टीज बुन लिया अब आगे अली नीडल से लिप करेंगे यानि कि बिना बुने उतारेंगे ये बिना बुने उतार लिया अब फिर से पिछे अली नीडल से बुनना है आगे अली नीडल से बिना बुने स्लिप करेंगे फिर से पिछे अली निडल से बुनेंगे आगे अली निडल से बिना बुने सिलिप करेंगे पिछे अली से बुनना है आगे से सिलिप करना है बुनेंगे आगे सिलिप करेंगे एगेन बुनेंगे आगे सिलिप करेंगे बुनेंगे लास्ट वान आगे का स्लिप करेंगे अब पलट लिजिए अब यहां से हम जो येलो कलर का दिख रहा है इसे बुनेंगे और आगे वाली पिंक है इसे स्लिप करेंगे येलो इसे बुनेंगे पिंक बिना बुने स्लिप करेंगे येलो बुनेंगे पिंक बिना बुने उतरेंगे इसे ही ये रो कम्पलेट करेंगे येलो बुनना है पिंक बिना बुने स्लिप करना है अब रो नमबर सेकेंड है इस बार भी लास्ट स्टीज मैंने स्लिप किया अब पलत लिजिए यार्ण आगे है अपनी साइट फिर से लास्ट स्टीज जो हमने स्लिप किया था इससे इस बार बुनेंगे बुन लिया आप सेकेंड स्टीज स्लिप करेंगे थार्ट स्टीज बुनेंगे फोर्थ स्लिप करेंगे इवेन नमबर में स्लिप करेंगे और और नमबर में बुनेंगे आप ध्यान से देखेंगे तो स्टीज आपको समझ आएगा आगे और पिछे होगा पिछ्याली स्टीज बुनना है आग्याली स्टीज श्लिप करना है फिर से लास्ट वान एगें श्लिप किया ये देख लिया लास्ट में श्लिप किया अब पलत लिजिए इस बार फिर से लास्ट स्टीज फास्ट में बुनेंगे और लास्ट में श्लिप करेंगे ये बुन ल आप श्लिप किया फिर से बुनेंगे श्लिप करेंगे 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 बुनेंगे लास्ट श्लिप करेंगे ऐस इसे ही मैं 12 रो बनाऊंगी, दोनों साइट से फिर आगे आपको दिखाऊंगी, इतना सा बनाना है, अब मैंने 11 रो कम्प्लेट किया, अब लास्ट 1 रो है, फास्ट स्टीज बुनेंगे, सेकेंड स्टीज स्लिप करेंगे, जैसे आगे करते आ रहे थे, वही सेम तरीके से हमे में बुनना है, अब मैंने 12 रो बना लिया, अब हम यान को यहीं पर काट कर लेंगे, और सुई में लगाएंगे, थोड़ा सा उल छोड़ना है, अब सुई में यान लगाएंगे, इन स्टीज को इस तरह से निकलेंगे, बैंड ओफ करेंगे, एक ही साथ में, इस तरह से, 14 स्टीजेस था, अच्छे से सिकर करने के लिए और एक बार यहां से लगा कर फिर से निकलेंगे, अब यहां पर टाइट नट लगा के, गोल काट कर लेंगे, यह देखिए, थांब बन गया, इस तरह से आया, अब इससे यहां पर स्टीज करना है, यहां से, और यहां से, यहां तक, यहां से स्टीज करना शुरू करेंगे, एक नट लगाना है, सिधी साथ से ही स्टीज करेंगे, इस तरह से एक आगे का और एक विछे का लेके, ऐसे करके सिलना है, पंजा का स्टीजिंग कम्प्लेट हुआ, थाम तो हम स्टीजिंग करेंगे नहीं, वो करना नहीं है, अब यहां से इतना, सिल लेना है, यह मैंने सिल लिया, अब इस साइट सिलना है, यहां से, यहां से, यहां तक सिलना है, यह हिल्स पार्ट है, इसे, एक की साथ में, इस तरह से सिलना है, इसे करके इसे खिचना नहीं है इस तरह से स्टेजिंग करना है झाल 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 यह देखिए थामबर बंजा आज मैंने बुन के आपको दिखाया आप सॉक्स के हौल वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल में जाके आप देख लिजिए और आप भी सिख के बुन लिजिए किसा लगा अच्छा या बुड़ा आप कामेंट जरूर किजिएगा थैंक यो फूर वाचिंग बाई बाई